Hi guys, welcome back to Sonia ki chotisi duniya। तो गाइस अभी बज रहे हैं सुबह के पाँच। तो मेरे हस्बैंड है जो वो शॉप पे चले गए हैं, तो वो सुबह चाय पीकर जाते हैं सिर्फ। तो मैंने उनको चाय बनाकर दे दी थी, तो वो चले गए हैं अपनी शॉप पर। तो अब मैंने रखा है अपने लिए पानी गर्म करने के लिए। तो ये मैंने दूसरी तरफ रात को चने भिगो के रखे थे, तो ये मैं चने बॉयल करने के लिए रख रही हूँ कुकर में। तो ये मैंने सारे चने डाल लिए हैं कुकर में। तो दूसरी तरफ ये मेरा पानी भी हो गया है गर्म, तो ये पानी मैं नीचे उतार लेती हूँ और जो कुकर है चने वाला ये मैं रख देती हूँ उसकी जगह, और गिलास में निकाल लेते हैं अपना पानी। तो ये बॉयल होने के लिए मैंने रख दिया। तो इसमें मैं ना थोड़ा सा डाल दूँगी नमक, ताकि जो चने हैं वो फीके ना लगे और उसका पानी भी पीने लायक हो जाए, फीका ना लगे। क्योंकि ऊपर से जब हम उसमें नमक डालें वो अलग बात होती है, अगर पानी में पहले से नमक हो तो वो अलग होता है टेस्ट उसका। तो ये मैं अब रख रही हूँ, नमक डाल दिया मैंने। तो अब तो अब मैं इसमें एक आलू बॉयल करने के लिए रख दूँगी। तो मैंने अच्छे से आलू को वॉश कर लिया, तो अब मैंने इसमें आलू डाल दिया। अब मैं कुकर को बंद करके रख देती हूँ। तो अब मैं बैठी हूँ अपना गर्म पानी पीने के लिए। तो मैं दो चार मिनट के लिए बैठी हूँ, अपना गर्म पानी फिनिश करूँगी और फिर लग जाऊँगी अपने काम करने के लिए। तो इस टाइम पक्षियों की बहुत आवाज़ें आती हैं सुंदर सुंदर। हमारे इधर कोयल भी है, तो कोयल भी बहुत सुंदर सुंदर बोलती हैं, तो बहुत अच्छा लगता है सुबह के टाइम। तो ये मैं आ गई हूँ अपने वॉशिंग एरिया में कपड़े धोने के लिए। तो मैंने वॉशिंग मशीन लगाई हुई है, तो मैं धो रही हूँ कपड़े। तो मैं सुबह ही वॉशिंग मशीन लगा लेती हूँ। मुझे ये होता है कि जो काम टाइम से निपट जाए वही अच्छा है। ऐसे सारा दिन नहीं तो पड़ा रहता है कोई काम, तो फिर सर पर बोझ रहता है कि हमें ये काम करना है। तो मैं जब मेरे हस्बैंड जाते हैं तो मैं उसी के साथ ही अपनी वॉशिंग मशीन भी लगा लेती हूँ और साथ के साथ जो नमन को देना होता है मैंने स्कूल के लिए वो भी टिफ़िन में तैयार कर लेती हूँ। तो ये पहले मैं लाइट कपड़े डाल रही हूँ और पहले मैं देख रही हूँ सारी पॉकेट्स अपने हस्बैंड की, क्योंकि वो खाली करके नहीं रखते हैं अपने कपड़े, तो कभी कुछ ना कुछ निकल ही आता है उनके कपड़ों में, इसीलिए पहले मैं देख लेती हूँ और फिर मैं सारे कपड़े डाल देती हूँ। तो ये बस मैं डाल रही हूँ कपड़े। और इसके साथ ही मेरा दूसरा काम होता है टंकी भरने का। तो मैं सुबह उठते ही पहले मोटर का बटन ऑन कर देती हूँ ताकि टंकी भर जाए। अगर पानी है तो फिर सब काम हो ही जाता है घर में जो भी पड़ा हो। तो ये मैंने, मेरे पास एक बड़ा टब है जो कि मैं भर रही हूँ पानी से। इसमें मैं अपने सारे कपड़े धोऊंगी और साथ के साथ टैप भी चलती रहेगी और ये पानी भी भर जाएगा टब ऊपर तक। इसमें सारे कपड़े अच्छे से धुल जाते हैं, सरफ भी नहीं रहता। तो अब मैं आ गई हूँ किचन में। तो जो मैंने चने और आलू बॉयल किए थे तो वो मैं निकाल रही हूँ और मैं देख रही हूँ चने बॉयल हुए कि नहीं। तो चने अच्छे से बॉयल हो गए हैं, तो मैं अब निकालने लगी हूँ इनको। तो मैं एक स्ट्रेनर में निकाल लूँगी ये चने सारे। तो जो इसका पानी है वो हम पी लेंगे इसको। तो ये क्योंकि नमक भी डला हुआ है बीच में, तो ये पानी हम फेंकेंगे नहीं, अच्छे से पी लेंगे, टेस्टी भी लगता है और वैसे भी ये हेल्दी भी होता है।
तो मैं इसका सारा पानी निकाल लेती हूँ, थोड़ी देर इसको ड्राई होने के लिए रख देती हूँ। और ये मैं छील रही हूँ आलू। तो जो ये ये आलू है, ये एक बहुत बड़ा आलू है तो मैं सारा आलू नहीं काटूँगी, आधा ही आलू काटूँगी, क्योंकि मुझे जितनी ज़रूरत है मैं उतना ही लूँगी चने के हिसाब से। तो मैं छोटे छोटे इसके पीस काट लूँगी आलू के, जो कि उसने खाना है। तो कुछ तो हो ये नहीं का अकेले आलू सॉरी, चने ही मैं दे दूँगी। तो मैं ऐसे आलू बीच में प्याज, टमाटर और थोड़े से स्वीट कॉर्न वगैरह ये सब कुछ डालकर उसको दूँगी ताकि उसका पेट भी भर जाए। ये नहीं कि उसकी डाइट है तो उसने कुछ खाना ही नहीं है, क्योंकि बच्चा है, बच्चों का मन भी कितना मारे। वैसे तो बहुत कंट्रोल करता है, वो खुद ही बोलता है कि मुझे ऐसी वैसी चीज़ें नहीं खानी है, क्योंकि जिम जाता है तो इसीलिए इन चीज़ों को वो अवॉइड ही करता है। पर बच्चा है फिर भी कभी ना कभी तो मन कर ही जाता है बच्चे का खाने का। तो हम भी उसके सामने ऐसी वैसी कोई चीज़ नहीं खाते कि उसका मन कर जाए। अगर खाना भी होता है हमने तो जब वो घर पर नहीं होता तब खाते हैं। तो फिर भी मैं कोई ना कोई चीज़, छोटी सी चीज़, थोड़ी सी चीज़ ही चाहे उसके लिए रख देती हूँ, चलो बच्चा है, क्योंकि बच्चे के खिलाए के बिना अगर हम खा लेंगे तो हमारा भी मन नहीं करता कि ऐसे हम खा लें और हमारा बच्चा ना खाए। उसका वेट था वो बढ़ रहा था, इसीलिए हमने उसको जिम ज्वाइन करवाई थी। अब काफ़ी फ़र्क पड़ गया है, धीरे धीरे ऐसे और फ़र्क पड़ जाएगा। तो इसलिए उसी की हेल्थ के लिए अच्छा है, क्योंकि वेट भी इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है बच्चे के लिए, और एज तो उसकी है भी नहीं इतनी ज़्यादा, अभी सिर्फ तेरह साल का ही है। तो इसीलिए मैं उसको ये नहीं कि सारी चीज़ें मैं बंद कर देती हूँ कि उसको ये नहीं खाना वो नहीं खाना, मैं उसको खिलाने के लिए देती हूँ, क्योंकि यही उम्र है बच्चे की, जो बच्चों ने खाना होता है यही लगता है बच्चों को। तो इसलिए मैं देती हूँ उसको सारा कुछ ही, पर थोड़ा थोड़ा सा करके देती हूँ, ऐसे बना कर देती हूँ जो कि उसको नुकसान भी ना करे। तो ये मैंने बस प्याज टमाटर वगैरह सब डाल दिया। तो इसमें मैं सिर्फ नमक, काली मिर्च और नींबू का रस ही डालूँगी और कुछ नहीं डालूँगी इसमें। तो ये बस हो गया है मेरा। तो अब मैं उसके टिफ़िन में ये सारी चाट डाल दे रही हूँ। तो ये देखें मैं सारी चाट डाल रही हूँ। तो इसमें क्या है, प्याज, टमाटर, आलू, स्वीट कॉर्न और काले चने हैं, जो कि बहुत खुश होके खाता है। तो मैं उसको ऐसी चीज़ें ही देती हूँ, ज़्यादा ना तो वो परांठे लेके जाता है, शुरू से ही नहीं वो लेके जाता, या पोहा ले जाता है या फिर उत्पम वगैरह ऐसी चीज़ें हल्की फुल्की मैं देती हूँ। तो आज उसने बोला था कि मुझे मम्मा ब्लैक चने की चाट बना कर दे दो, तो मैं वही बना के उसको दे रही हूँ। तो साथ में मैंने ना रात को ना बादाम भिगो के रखे थे, तो थोड़े से मैं ना इसमें बादाम भी डाल दूँगी ताकि कुछ हेल्दी हो, थोड़ा सा ही खाए, जो भी खाए। मुझे ये होता है कि उसके सेहत के लिए ठीक हो, उसका पेट भरा रहे। ये देखें मैंने बादाम भिगो के रखे थे, ये भी मैं डाल दूँगी इसमें टिफ़िन में। तो इसका टिफ़िन हो गया तैयार। तो चलो बच्चे और कुछ खाएंगे तो ये ऐसे खा लेगा, तो ये चटपटा भी होता है और उसका जो डाइट है वो भी उसकी कंट्रोल में रहेगी और उसका पेट भी भरा रहेगा।
तो ये मैं उसके टिफ़िन में एक स्पून डाल रही हूँ और टिफ़िन बंद करके उसके बैग में डाल दूँगी। और टिफ़िन को डालना बैग में और बाद में जब आता है निकालना, ये मेरी ही ड्यूटी है। तो नमन चले गए आप स्कूल तो अब मैं आ गई हूँ छत पर कपड़े सुखाने के लिए। तो कपड़े सुखा देते हैं, आप देखें अभी आठ भी नहीं बजे हैं तो इतनी तीखी वाली धूप है कि बहुत ही गर्मी लग रही है। आधे कपड़े तो मैंने नीचे डाल दिए थे जो कि कलर वाले होते हैं, जिसका रंग उतरने का डर होता है। बाकी कपड़े मैं ऊपर डाल रही हूँ, जिसको पता है कि इसका रंग नहीं उतरेगा। और वैसे भी इस साइड पर ना जहाँ पे मैं कपड़े डाल रही हूँ, एक घंटा ही धूप आएगी, बाद में धूप यहाँ पे नहीं आती, यहाँ पे पड़े भी रहे अगर रंगदार भी कपड़े डाल दूँ उसका भी कोई डर नहीं होता, तो कोई वो नहीं होता कि हाँ इसका रंग उतरेगा। फटाफट से कपड़े डालती हूँ सूखने और नीचे जाके नहाती हूँ। बहुत गर्मी लग रही है, बहुत धूप लग रही है। तो नहाकर मैं अपना पूजा पाठ करके आ गई हूँ किचन में। तो मैंने बनाई थी आलू मटर की सब्ज़ी। तो साथ में ये मैंने ना सुबह कचालू भी बॉयल करके रखे थे। तो ये मैं कचा, जो कचालू है ये मैं काट रही हूँ। थोड़े से ना गर्म है, जब तक मैं काटूँगी तो थोड़े से ठंडे हो जाएंगे। तो फिर मैं ना इसमें नमक, काली मिर्च और ना खटाई डाल दूँगी, बस ज़्यादा नहीं कुछ डालूँगी। आपको पता ही है कि मैं ज़्यादा कुछ नहीं डालती हूँ। तो ये हम खाएंगे अपने लंच के साथ। और साथ में मैं ये काट रही हूँ तरबूज, क्योंकि हम लंच ब्रंच जो है वो एक ही साथ में कर लेते हैं। तो फिर क्या होता है कि मेरे हस्बैंड को ना भूख लगने लग जाती है थोड़ी देर बाद। अगर वो सो जाएं तो कोई बात नहीं है, वो सो जाते हैं तो फिर नहीं कोई चक्कर होता उनकी भूख का। और अगर उनको कोई फ़ोन वगैरह आ जाता है तो वो उठ जाते हैं, फिर उनको भूख लगती है। तो मैं इसीलिए फिर ऐसे फ्रूट काट कर रख देती हूँ। तरबूज ऐसा है कि ये दिन में ही खाते हैं, इसको रात में नहीं खाते, इसलिए मैं ये तरबूज काट देती हूँ। बाकी फ्रूट्स ऐसे होते हैं कि जो हम रात के टाइम भी खा लेते हैं, तो इसीलिए ऐसे फ्रूट्स होते हैं जो दिन में खाते हैं तो मैं दिन में ही काटती हूँ। तो ये बस मैं तरबूज काट लेती हूँ फटाफट से और इसको रख दूँगी मैं फ्रिज में। तो वो जब इनको भूख लगेगी तो वो, अगर मान लो मैं कोई काम भी कर रही होती हूँ तो मैंने काटा होता है तो वो अपने आप फ्रिज में से निकाल लेते हैं और खा लेते हैं। तो ये फ्रूट ये मैं काट रही हूँ, तो ये मैंने काट लिया। तो जो छिलके है ये मैं बाहर गाय में, गाय को डाल दूँगी, वो गाय खा लेगी। और ये मैं फ्रिज में रख दूँगी। और दूध वाला भी आ गया था तो दूध भी ले लिया मैंने। और आज वो लेके आया था चाटे की लस्सी, तो वो भी मैंने रख दिया है साइड पर। तो उसने पीने के लिए दी थी, पीते तो हम हैं नहीं क्योंकि वो खट्टी है, तो मैं उसकी आज लस्सी बनाऊंगी। तो मैंने उसको ढककर मैं साइड पर रख रही हूँ, तो शाम को बनाऊंगी मैं इसकी लस्सी। इतने में दूध को उबाला दिलवा लेती हूँ और फ्रिज में रख देती हूँ ये अपना तरबूज। तो अब मेरे हस्बैंड बोल रहे हैं कि मुझे भूख लग रही है तो खाना बना दो। तो ये मैं रोटियां सेकने आ गई हूँ, तो मैं बना रही हूँ ये रोटी। और साथ में मैंने ना आलू मटर की जो सब्ज़ी बनाई थी ना वो दोबारा से गैस में रख दिया गर्म होने के लिए, क्योंकि जो मेरे हस्बैंड है ना वो गरम गरम ही खाते हैं, तो उनको गर्म ही चाहिए होती है, ज़रा से भी ठंडी हो तो उनको मज़ा सा नहीं आता।
तो देखिए, ऐसे ही मैं अपने घर के सारे काम फटाफट से ख़त्म कर लेती हूँ। ये नहीं है कि मेरे पास टाइम है तो चलो मेरे हस्बैंड चले गए और मैं सो जाऊँ, ऐसा नहीं है। क्योंकि मैं शुरू से देखती आई हूँ अपनी मम्मी को, वो भी सुबह उठकर अपना काम ख़त्म कर लेती थी और शादी के बाद मेरी मदर इन लॉ और मैं दोनों सुबह उठकर अपना काम ख़त्म कर लेती थी। तो मैंने इन दोनों से यही बात सीखी है कि सुबह उठकर अपना काम ख़त्म कर लो, फिर चाहे हम जो मर्ज़ी करें, हमारे पास बहुत टाइम होता है, हम कुछ भी कर सकते हैं उस टाइम में। अगर हमारे घर में कोई आ भी जाता है तो हम उसको टाइम दे सकते हैं, उसके पास बैठ सकते हैं। अगर वो कोई हमारे घर में आए और हमारा घर का काम पड़ा हो, वो भी क्या सोचेगा, ये कैसी लेडी है, सारा घर में गंद फैलाकर बैठी हुई है और इसको कोई काम का है ही नहीं। वो लेडी लेडी ही नहीं जो घर का काम टाइम पर ना करे। गृहिणी की तो यही आदत है कि सुबह जल्दी से उठे और अपना सारा घर का काम करे, फिर उसको जो करना है, आराम करना है, जो करना है वो करे, कुछ भी करे, उसकी वो मर्ज़ी है, क्योंकि उसके पास वो अपना टाइम है। उस टाइम में वो कुछ भी कर सकती है, कोई उसको कहने सुनने वाला कुछ नहीं होगा। तो आप भी ऐसे ही टाइम से उठें, इस टाइम से अपना काम करें, वही अच्छा है। तो बस ये देखें मेरे फुलके बन गए हैं, तो मैं अपने हस्बैंड को देते दे देती हूँ खाना। तो ये मैं डाल रही हूँ सब्ज़ी और उनको देती हूँ खाना। तो ये आज का व्लॉग मैं यहीं पर एंड करने लगी हूँ। अगर आपको आज का व्लॉग मेरा पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे व्लॉग को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय।